दोस्तों, हमारे चैनल पे पाँच लाख से ज़्यादा Views आ रहे हैं, वो भी सिर्फ दो दिन में। कैसे आ रहे हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, जब भी आपको कोई वीडियो बनानी है तो कोशिश करनी है कि आपको अपनी ओरिजिनल वॉइस में बनानी है, ताकि जो वॉइस है वो दूसरे लोग भी इस्तेमाल कर सके अपनी वीडियो को बनाने के लिए। जैसे कि आपने देखा होगा, जब भी आपको short video देखते हैं तो नीचे एक वॉइस का ऑप्शन आता है और लिखा रहता है यूज this sound, तो वहां से लोग साउंड लेते हैं और अपनी वीडियो क्रिएट करते हैं। तो इसी तरह से आपको जो है अपनी ही वॉइस में अपनी वीडियो को बनानी होगी, ताकि जो आपकी वॉइस है वो दूसरे लोग भी अपनी वीडियो को बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकें। इससे होगा क्या कि जो भी आपकी वीडियो की वॉइस होगी वो धीरे-धीरे बहुत सारे लोगों तक सर्कुलेट होगी, क्योंकि कई सारे लोग आपकी वॉइस लेके अपनी वीडियोस बनाए हैं और अगर उनको वॉइस पसंद आती है तो वो लोग ढूंढते हैं कि इसका ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर कौन है। तो धीरे-धीरे जो ऑडियंस है वो ओरिजिनल कंटेंट क्रिएटर की तरफ आना शुरू हो जाती है और उसके जो सब्सक्राइबर्स हैं और जो उसके जो Views होते हैं वो बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो कई सारी कैटेगरीज है जिसपे कि आप वीडियोस बना सकते हैं, बट मैं आज आपको तीन ऐसे टॉपिक बताऊंगा कि जिसपे अगर आप चैनल बनाते हैं तो आपके चैनल के जो वीडियोस हैं उनके Views डेफिनेटली वायरल होंगे और उनकी जो वॉइस है वो भी बहुत सारे लोगों तक सर्कुलेट होगी। तो सबसे पहला टॉपिक है कॉमेडी का। तो दोस्तों, आजकल कॉमेडी वीडियो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है। अगर आप इस पे वीडियो बनाते हैं तो डेफिनेटली आपकी जो वॉइस है वो बहुत सारे लोग इस्तेमाल करेंगे और बहुत ज़्यादा चांसेस है आपके वीडियोस के वायरल होने का। तो दोस्तों, आपको कुछ ऐसे वीडियो क्रिएट करना है एज अ फनी वे में, एज अ क्रिएटिव वे में क्रिएट करना है, ताकि जो लोगों को सुनने में अच्छी लगे और उसे अपनी वीडियो को बनाने के लिए लोग इस्तेमाल करें। एंड दूसरा टॉपिक है फैक्ट एंड एजुकेशन का। दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसा वीडियो बनाते हैं कि ये वो दैवी स्थल है जहां से श्री कृष्ण ने शेषनाग के साथ अवतार लिया था। तो जब भी इस तरह की वीडियोस बनाते हैं और जब भी वो दूसरे लोग देखते हैं तो उनके आसपास कोई भी ऐसा सीन दिखता है तो वहां से वो लोग उस वॉइस को रिकॉल करते हैं और उस वॉइस पे जाके वहां पे वो वाली वीडियो बनाते हैं। वो लोग अपनी वॉइस नहीं देते हैं, वो दूसरे की वॉइस लेते हैं और उससे रिकॉर्ड करते हैं। तो इस तरह के कई सारे टॉपिक्स हैं जिसपे कि आप वीडियोस बना सकते हैं, बट आपको ध्यान ये बात रखनी है जब भी आप फैक्ट और एजुकेशन का वीडियो बनाते हैं कि आपको एक यूनिवर्सल एक टॉपिक पे वीडियो बनानी है। जैसे कि आ, जब कहीं से पानी गिर रहा है, ठीक है, जैसे कोई बना कि इस स्थान से पानी गिर रहा है और बहुत ही तेजी से यहाँ से पानी से गिरता है, तो एक पानी तो गिर रहा है ना, कहीं से भी गिर सकता है पानी, कहीं मतलब पहाड़ों से गिर सकता है या फिर कहीं से। तो लोग की नज़र में वो चीज़ रहती है कि हम इस वॉइस को कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि जो हमारी जो वीडियो है वो वायरल हो जाए। तो इस तरह से आप यूनिवर्सल टॉपिक को चुनेंगे तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। और तीसरा टॉपिक है मेडिटेशन एंड मंत्रों से रिलेटेड वीडियोस। तो दोस्तों, बहुत सारी वीडियोस आजकल जो आप देख रहे होंगे कि मंत्रों से रिलेटेड आ रही हैं, मेडिटेशन से रिलेटेड आ रही हैं, तो उनकी वॉइस भी जो है लोग ले रहे हैं और अपनी वीडियोस को क्रिएट कर रहे हैं। जैसे कि आपने अपनी ही वॉइस में रिकॉर्ड कर लिया ओम, ठीक है, अब उस वॉइस को आपने रिवर्ब इफेक्ट डाल के, जैसे कि काइन मास्टर में या फिर बैंड लैब के थ्रू आपने उसे एडिट किया और उसमें रिवर्ब इफेक्ट डाल के एक अच्छा सा आपने म्यूजिक तैयार कर लिया अपना और उसे अपने short video में अपलोड कर दिया, और अगर वो वॉइस लोगों को पसंद आएगी तो वो डेफिनेटली आपकी वॉइस को चुनेंगे और अपनी वीडियो को बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह से अगर आप वीडियोस बनाते हैं तो डेफिनेटली आपकी वीडियोस वायरल होगी और साथ ही साथ आपके सब्सक्राइबर भी बहुत ज़्यादा गेन होंगे। तो इसी में अगर आप लॉन्ग वीडियो भी बनाते हैं, लॉन्ग वीडियो से कट करके आपने short video बनाई है, तो यहाँ पे जब भी आपको short video में आपके लोग देखते हैं तो आप नीचे जो रिलेटेड वीडियो का जो एक ऑप्शन आता है वहाँ पे आप लॉन्ग वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपकी short video से आपकी लॉन्ग वीडियो पे भी लोग जो ट्रांसफर होंगे और धीरे धीरे आपका जो वॉच टाइम है वो भी इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। तो कई सारे फ़ायदे हैं आप अपनी वॉइस में अगर कोई चीज़ बनाते हैं तो। तो ये इस तरह से अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली आपकी जो वीडियोज़ हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रो करेगी और बहुत जल्दी वायरल होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा जो भी यूट्यूब में अपनी वीडियो को वायरल करना चाहते हैं, और इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के टिप्स और ट्रिक्स आपको मिलते रहें। तो जल्दी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।